तो आज चलिए करते हैं यह वाला आई लूप जो मैंने क्रियेट किया है तो यहाँ पर सबसे पहले यह वाला टुटॉरिल जो है यह कम्प्लीटली आई मेकप के टुटॉरियल ही है यहाँ पर मैं प्रेप अन प्राइम करके थोड़ा आई मेकप कर रही हूं स्टार्ट तो पर प्राइमर भी अच्छे से यूज किया है अभी यह वाला टुटॉरियल इस चीज के लिए है कि यहाँ पर जैसे मैं चाहते हैं तो मैं यह भी बताना चाहती हूं कि यह पूरा आई मेकप मैंने फुल कट्रीस किया है जैसे मैं प्रेपyan prime करते हैं, base लगाते हैं, eyeshadow base use करते हैं with any concealer वो सब आपको use करना है अब बहुतों को यह सब नहीं समझ आता है कि काब कॉन सा concealer use करना है, correction क्या होता है, concealer क्या होता है, difference between character क्या होता है, concealer क्या होता है तो उन सब चीजों के लिए मैं आपको यह बताना चाहते हूं कि हमारे Basic to Advanced Professional Makeup Course 30 Days के होते हैं वो चालू हो रहा है मार्च को अगर आपको भी एक Makeup Artist बनना है और आपको एक Course में Enroll करना है So you can contact us at Dantri Shetty Makeup World at 997864888 अभी चलते हैं वापस Makeup में अभी यहां पर मैंने एक Light Transition Shade यूज किया है बहुत ही Light से जाना है उसको Intense करते करते थोड़ा Dark Shade यूज करने है Blending is the Key Eye Makeup में हमेशा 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 Blending is the Key अभी यहां पर देखो पहले मैंने Light Transition लिया था फिर उसको थोड़ा Crease में मैंने क्रीज दिया है और क्रीज को मैं एक Particular Shape में तो Outwards की तरफ भी लेके जा रही हूँ Because क्योंकि हम जो भी हम Eye Makeup करेंगे वो पूरा Cut होने वाला है With the help of Any sort of Concealer or Thick Foundation तो यहां पर Intense किया है And then also I'll apply the Black Eyeshadow जिसे आप देख रहे हैं उससे बहुत ही अच्छा लुक आता है जितना Cut Crease अच्छे से Intense Colors हम Use करेंगे बहुत Blended दिखाएंगे उतना अच्छे से उस Cut Crease का Effect आएगा जिसे आप यहां पर देख सकते हैं अब यहां पर काफियों को Blending में भी Problem होती है तो यह जो सारे Doubts होते हैं कि माम Transition Shade क्या होता है Proper Blending क्या होती है कौन से Brushes यूज़ करने चाही है Blending की टेकनीक क्या है कब कौन से Colors Deposit करने है कब कौन से Colors को कितना Blend करना है तो यह जो बहुत सारे Doubts होते हैं लोग YouTube देखके Makeup तो सीख लेते हैं सब में आपके सारे Doubts क्लियर हो जाएंगे यह सारे Makeup Tutorials में Upload तो करती हूँ बट यह Obviously Fast Forward Motion में होते हैं जितना मैं आपको समझा पाती हूँ इसमें उतना मैं बहुत अच्छे से समझाती हूँ बट अगर आपको भी कुछ Doubts है तो आप मुझे Message कर सकते हैं और अब हमारे Classes भी Join कर सकते हैं अब यहाँ पर देखिए Cut Crease में मैंने जो भी Consider लगाया उसको Obviously थोड़ा सा Wipe Off भी किया है मैंने तोड़ा Matte Effect चाहिए अच्छे से यहाँ पर Shimmer Pigment, Shimmer Eyeshadow सब कुछ अच्छे से Apply किया है लास्ट में Glitter के साथ मैंने Top Up किया है अब Glitter Application में भी बहुत को Issues आते हैं कि भाई Glitter Application में डिरेक Glue लगा के Glitter लगा दिया Glitter लगाना कैसा है Fall Out होते हैं तो उसको Manage कैसे करना है Fall Out होता है तो हमारा Make Up खराब हो जाता है तो यह सारे जो भी छोटे-छोटे issues होता है यह Make Up में Actually बहुत tips and tricks help करते है जो हम आपको सिखाते है So yes, यह Make Up में आप पूरे यह सारे चीजे ही सीखेंगे इस Make Up में आपको जो भी Practice Sessions दिये जाएंगे यहां पे पूरे 30 दिनों तक तो आप बहुत ही अच्छे से बहुत ही confident artist बन जाएंगे And here is the complete look You can see the eye makeup बहुत ही प्यारा सा glow भी आरा है And here is a soft, subtle, full cut crease makeup है And yes, the look is here If you like this video, please do like and share और आप contact कर सकते हैं 99786-48888 पे आप unroll कर सकते हैं Register करवा सकते हैं March की batch के लिए Thank you so much